साल 1982 में आई फिल्म नमक हलाल में अमिता बच्चन और स्मीता पार्टिल ने साथ काम किया था इस फिल्म के डारेक्टर प्रकाश महरा थी इस फिल्म से पहले स्मीता ने कोई भी ऐसी फिल्म नहीं की थी जिसमें स्मीता को सिंपल रोल के साथ साथ बोल्ड सीन भी देने थे इस फिल्म में भी स्मीता साड़ी में ही नजर आई थी लेकिन इस फिल्म में एक बेहधी बोल्ड गाना था इस फिल्म में स्मीता पाटिल और अमिता पचन पर एक गाना फिल्म आया गया था गाने के बोल थे आज रपड जाएं तो हमें ना उठाईयो इस गाने में हर सीन और गाने के हर बोल सभी बहुत ही बोल्ड और रोमैंटिक थे एक इंटर्व्यू में समिता ने बताया था कि वो इस गाने को लेकर काफी डरी हुई थी फिल्म नमक हलाल के इस गाने में अमिताब और स्मीता को बारिश में भीगते हुए फिल्माना था और स्मीता इसे फिल्माने में बहुत डरी हुई थी और जिजक रही थी और उनके डर को कम करने के लिए अमिताब बच्चन ने स्मीता से शूट के पहले काफी दिर तक बाती क आपको बता दे गाना काफी बोल्ड और रोमैंटिक था गाने को शूट करने के बाद उन्होंने ये सोचा कि इस तरह के सीन उन्होंने कभी नहीं किये तो ये गानी की सीन उनके फैंस को अच्छे लगेंगे या नहीं और ये ही बात सोचते हुए समीता पार्टिल पूरी रात रोई आपको बता दे समीता ने अमिता बचन को कह दिया था कि वो अब एक भी कमर्शियल फिल्म नहीं करेंगी अमिता आपके काफी समझाने के बाद समीता इस फिल्म के रिलीज के लिए राजी हुई थी वहीं फिल्म रिलीज होने के बाद समीता के फैंस को ही नहीं बलकि पूरी दुनिया को ये गाना बहुत पसंद आया और समीता ने माना कि उनका अंदाजा गलत था कि उनके फैंस उन्हें पसंद नहीं करेंगे